आचार्य जी, Body identification से कैसे मुक्त होएं? मन को तो दिख गया ये मन मैं नहीं हूँ, ये विचार सारे दुनिया के दिए हुए हैं, पेरेंट्स, पीयर ग्रुप, सोसाइटी, मेरा एक भी नहीं है। पर Body identification है, मतलब अगर दर्द हो रहा है तो हो रहा है, फैक्ट है, इसमें क्या है?
शरीर को किसी ऐसे काम में लगा दो कि जो शरीर से जुड़ा हुआ है, शरीर से अपनी पहचान रखता है, आइडेंटिफाइड है, वो उस काम से अपनी पहचान रखने लगे। शरीर तो सबको प्यारा होता ही है, क्योंकि शरीर से हमारी पहली पहचान है। कुछ और चाहिए जो शरीर से बढ़कर प्यारा हो, इतना प्यारा हो कि शरीर को उसकी सेवा में लगाया जा सके। अब ठीक है,
और एक और सवाल है, वो शरीर हाँ जी,
ये पहला समझ गए क्या? क्या समझे?
किसी काम में लगा दो और भूल जाओ,
किसी काम में नहीं लगा दो।
ऊंचे काम में।
हाँ, वो काम ऐसा होना चाहिए कि उसकी खातिर शरीर को गवाया जा सके, मिटाया जा सके, भुलाया जा सके। और शरीर कुछ ना कुछ काम तो करता ही है ना। शरीर माने गतिशीलता, जीव माने कर्म। कुछ तो कर ही रहे हो ना, और जो कर रहे हो शरीर के माध्यम से ही कर रहे हो, तो ठीक है। इसी शरीर के माध्यम से वो सब कुछ करो जो करने योग्य है। फिर स्पष्ट हो जाएगा कि शरीर माध्यम ही तो है, अंत नहीं। हम्म? मंजिल का पता ना हो तो फिर मजबूरी हो जाती है सड़क पर ही घर बना लेना। माध्यम ही बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है ना।
आप निकले हो और भूल गए कि कहाँ जाना था और सड़क सड़क चले जा रहे हो, अंतहीन सड़कें और दुराहे चौराहे, ये मोड़ वो विकल्प, तो क्या करोगे? थकोगे सड़क पर ही कहीं पहले विश्राम करोगे, फिर कितनी बार सड़क पर ही विश्राम करोगे, तो धीरे धीरे सड़क पर ही घर बना लोगे। सड़क माध्यम थी ना कहीं पहुंचने का, सड़क माध्यम थी कहीं पहुंचने का, किसी ऐसी जगह पहुंचने का जहां सड़क खत्म हो जाती हो, कि सड़क खत्म हुई और मंजिल आ गई। पर अगर मंजिल का पता नहीं तो माध्यम ही क्या बन जाता है? वही मंजिल बन जाता है। झूठी मंजिल होती है, पर माध्यम बन तो गया ही मंजिल। इसी तरीके से ये शरीर माध्यम मात्र है, ये इसलिए मिला है कि इसके द्वारा, इसके प्रयोग से अपना भला कर सको, जो सही काम है वो कर सको। पर जब कुछ खबर ही ना हो कि मैं कौन हूँ, मेरे मेरे लिए करने योग्य क्या है, धर्म क्या है मेरा, दूसरों के प्रति जिम्मेदारी क्या है मेरी, जब इन सब का कुछ होश ही ना हो तो फिर शरीर अपने आप में एक अंत बन जाता है। फिर शरीर किसकी सेवा और किसकी रक्षा के लिए कर्म करता है? शरीर की ही। अब शरीर एक स्वांत सुखाय यांत्रिक प्रक्रिया बन गया कि शरीर क्या कर रहा है, शरीर अपना इस्तेमाल कर रहा है अपने आप को ही सुख देने के लिए, सुरक्षा देने के लिए, कि जैसे शरीर का इस्तेमाल करके कमाता हो, दिन भर शरीर का इस्तेमाल करके कमाया। मैं सिर्फ दिहाड़ी मजदूरों की बात नहीं कर रहा, मैं बुद्धिजीवियों की भी बात कर रहा हूं। बुद्धिजीवी मस्तिष्क का इस्तेमाल करके कमाते हैं। मस्तिष्क भी क्या है? शरीर ही तो है। मजदूर मांसपेशियों का इस्तेमाल करता है, बाजुओं का इस्तेमाल करता है, बुद्धिजीवी मस्तिष्क का इस्तेमाल करता है, पर हैं तो दोनों शरीर जीवी ही, श्रमजीवी ही, दोनों श्रम ही कर रहे हैं ना। एक का ज्यादा शारीरिक है, दूसरे का ज्यादा मानसिक है, बौद्धिक है।
तो ये दोनों ही शरीर के माध्यम से दिन भर श्रम करके कमा रहे हैं। शरीर का उपयोग किया जा रहा है किसके लिए? कमाने के लिए। उस कमाई का किया क्या? उसको शरीर पर ही लगा दिया, खाने में, कपड़े पहनने में, शरीर को ही छत छैया देने में। तो ये क्या हो गया? शरीर अपनी ही सेवा करने वाला उपकरण बन गया। क्या कर रहा है शरीर? अपनी ही सेवा कर रहा है। अब माध्यम नहीं है, शरीर क्या है? अंत है। और दुख की बात यह है कि ज्यादातर लोग ऐसे ही जीते हैं, शरीर से शरीर तक। शरीर से कमाते हैं, शरीर तक पहुंचाते हैं। उनसे पूछो, दिन भर जो अपने शरीर का इस्तेमाल करते हो, अंततः तुम्हारे उस श्रम और समय का भोक्ता कौन है? बेनिफिशियरी कौन है? तुम जो मेहनत करते हो, शारीरिक, मानसिक, उस मेहनत से अंततः लाभ किसको हो रहा है? और वो गौर से देखेंगे तो यही पाएंगे कि उस मेहनत से लाभ शरीर ही भर को हो रहा है। गड़बड़ हो गई, ये गड़बड़ हो गई। ये आपकी गाड़ी ऐसी है जो दो ही जगह जाती है, एक पेट्रोल पंप और दूसरा सर्विस स्टेशन। ये आपको कहीं नहीं पहुंचा सकती। ये चलती भी है तो बस अपनी सेवा के लिए। ये कहती है कि मुझे ले चलो, मुझे ईंधन पिलाओ, या ले चलो और मेरी सर्विसिंग कराओ। तो दो ही जगह जाती है ये गाड़ी। कैसा लगेगा आपको ऐसी गाड़ी का मालिक होकर? कौन-कौन ऐसी गाड़ी खरीदना चाहता है बताइए, जो कहीं नहीं जाएगी? आप उसको बोलिए चलो मंदिर चलो, नहीं। बोलिए पहाड़ चलो, नहीं। बोलिए दूसरे शहर चलो, नहीं। वो कहीं नहीं जाएगी, वो दो ही जगह जाएगी, ऐसी दो जगह जहां उसका अपना स्वार्थ है। कहाँ? या तो पेट्रोल पंप या गैराज, और वो कहीं जाती ही नहीं। हम सब ऐसी गाड़ी के मालिक हैं, बधाई हो।
जैसे उम्र होती है, जैसे मैं अपनी बात कर लूँ, कहे कोई कहे भैया शादी की उम्र होगी, शादी करा, कहते हैं अरे इससे कौन, इसको कौन लड़की देगा, दाढ़ी बढ़ाए घूमता रहता है ये वो, शक्ल देखिए, मतलब ऐसे कोई बोले तो ही बुरा, तो भी शरीर ही पे ही आ गई बात, तो भी लगता है शरीर। तो उस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
बेटा, बात स्थिति को, समय को, आकस्मिकता को, इमरजेंसी को पहचानने की है।
तुम गाड़ी लेकर के भगे जा रहे हो अस्पताल की ओर, तुम्हारे किसी प्रियजन को इलाज की ज़रूरत है, तुम उसको बगल में बैठा करके चले जा रहे हो अस्पताल की ओर, और चौराहे पर ज़रा सी तुम्हारी गाड़ी रुकी और किसी ने फप्ती कस दी कि ये क्या जर्जर गाड़ी है, तो बुरा मान जाओगे या देखते रहोगे कि हरी हो और भागूं? और बुरा मानने पर तो ये भी हो सकता है कि तुम कहो कि थम, नीचे उतर रहा हूं, उधर आजा ज़रा, बात करते हैं। किसकी गाड़ी को बोल रहा था जर्जर? वहां तुम अपने मान सम्मान की व्यवस्था और इलाज कर रहे हो, और यहाँ जिस उद्देश्य से निकले थे, जिसका इलाज कराना था, वो गाड़ी में ही दम तोड़ रहा है। जीने के लिए अगर तुम्हारे पास सही वजह नहीं होगी तो बहुत सारी छोटी-छोटी चिंदी-चिंदी घटिया वजहों में उलझोगे ही उलझोगे। मैं क्या बताऊं तुम्हें उनका समाधान। उनका समाधान नहीं होता, उनकी बस उपेक्षा होती है भाई, सिर्फ उपेक्षा होती है। अच्छा एक बात बताओ, यहाँ जितने भी लोग बैठे हो, अगर अभी ये सत्र ना चल रहा हो तो ऐसे बैठोगे क्या? शरीर कहेगा किसी और स्थिति में आ जाओ, कुछ और करो, तो आप में से कोई हो सकता है उठ करके पानी पीने चला जाए, कोई लेट ही जाए, किसी को ध्यान आए कि अरे बहुत देर से पीठ में खुजली हो रही थी तो रगड़ करके खुजला ले, कोई कहे बाल थोड़े छितराए हुए हैं कंघा लेके आना। फिर बहुत सारी छोटी-छोटी चीज़ें अचानक दिखाई देने लगेंगी ना कि ये भी तो ज़रूरी है काम। कोई टांग फैला लेगा, घंटे दो घंटे से टांग मुड़े बैठे थे, घुटनों में दर्द हो गया, टांग फैलाओ भाई। करोगे कि नहीं करोगे? कोई कहेगा पानी चाहिए, किसी को शौचालय जाना होगा, किसी को अंगड़ाई लेनी होगी, सब होगा ना। अभी क्यों नहीं हो रहा?
अंगड़ाइयां क्यों नहीं ले रहे हो बोलो? ना अंगड़ाइयां ले रहे हो, ना जम्हाइयां ले रहे हो, ना पीठ खुरच रहे हो, ना उठ उठ करके शौचालय की ओर भाग रहे हो, ना यही कह रहे हो कि नींद आ गई या भोजन चाहिए। शरीर की ये सब जायज़ मांगे हैं, उनको पूरा क्यों नहीं कर रहे? उपेक्षा कर रहे हैं ना आप। क्यों कर रहे हैं आप उपेक्षा? क्योंकि समझ में आ रहा है कि समय का वाजिब इस्तेमाल क्या है। थोड़ा होश है, कुछ पता है किस चीज़ का मूल्य है किसका नहीं है। शरीर का क्या है, तो कुछ ना कुछ करता ही रहता है। कोई पल नहीं होता जब शरीर का कोई ना कोई हिस्सा कुछ ना कुछ दरखास्त ना कर रहा हो। और कुछ नहीं होगा तो यहां से एक बाल उड़ करके आएगा, ऐसे यहां लग जाएगा, लो अब उस पर ध्यान दो। ये भी तो शरीर का हिस्सा ही है। कोई और परेशान ना करे तो यही परेशान करना शुरू कर देते हैं कि बाल उड़ गए या गला सूखने लग गया, नाक में खुजली होने लग गई, पेट में कुछ गुड़गुड़ हो रहा है। शरीर एक पल भी होता है जब शत प्रतिशत पूर्णतया संतुष्ट हो। कभी ऐसा होता है? कभी भी ऐसा होता है? मैं शत प्रतिशत कह रहा हूं, होता है क्या? वो कुछ ना कुछ तो अपना, और कुछ और करने को नहीं होगा तो उन्हीं चीज़ों में मगन हो जाओगे और वो बहुत बड़ी चीज़ें लगने लगेंगी। एक कान खुजलाना है और कनखुदनी खोज रहे हैं। अभी बहुत बहुत बड़ा मुद्दा है जीवन में, क्या? कान खुजलाना है और माचिस की तीली खोज रहे हैं, बड्स खोज रहे हैं, कुछ खोज रहे हैं कि कान में डाल दें, और मिल नहीं रहा, दो घंटे से लगे हुए हैं, और मिल नहीं रहा है तो इस मारे बीवी से लड़ लिए हैं। वही मूर्ख मनहूस है, इधर उधर की चीज़ें कहाँ रख देती है, खूब लड़ाई करी उससे आज। किस बात पर? कान खुजाना है और जहाँ रखा था वो सब सामान वो गायब है। फिर अंततः बता ही दिया पत्नी ने कि वो बेटा था वो ले गया था, उससे खेल रहा था, कुछ कर रहा था, तो उसको दो चाटे भी लगा दिए और घर में पूरा माहौल भारी कर दिया है, चीखने चिल्लाने की आवाज़ें आ रही हैं। क्या है मुद्दा ये भीम का है? कान खुजाना है।
जब जिंदगी में कुछ करने को ना हो तो कान खुजाना ही भीमकाय मुद्दा हो जाता, और हम सब ऐसे ही जिंदगियां जीते हैं अधिकांशतः। चूंकि कुछ करने को नहीं होता जीवन में, तो कभी यहाँ की खुजली मिटा रहे हैं, कभी वहाँ की खुजली मिटा रहे हैं, खुजाने खुजाने में जिंदगी जा रही है। मैं स्कूल में था, पुरानी बात, हम्म, पच्चीस साल पहले की। तब ऐसा नहीं था कि सब लड़के मोटर बाइक लेके घूम रहे हैं। लड़के लड़कियां सब आमतौर पे साइकिल का इस्तेमाल करते थे स्कूल आने जाने के लिए। हम सबके पास साइकिलें होती थी। एक ने ली मोपेड, बड़ी बात। हम्म, पूरे स्कूल में कुछ ही थे जिनके पास मोपेड इत्यादि थी। मैं दसवीं बारहवीं की बात कर रहा हूँ। तो उसने ली मोपेड। तो एक दिन का आपको हाल बताता हूँ। वो जो मोपेड होती थी उसमें प्रावधान होता था कि आप साइकिलिंग भी कर सकते हैं, पैडलिंग कर सकते हैं। हम्म? तो सब जा रहे हैं साइकिल पर, और जो आम गति होती है साइकिल की उससे जा रहे हैं, और उनसे बहुत पीछे एक पसीने में लथपथ लड़का अपनी मोपेड की पेडलिंग करता हुआ आ रहा है। अपनी अपनी मोपेड की ओर ध्यान दीजिए।
कहीं ऐसा तो नहीं है कि जीवन की सारी ऊर्जा उसी को खींचने में जा रही है और आप यही सोच रहे हैं कि मेरे पास तो बढ़िया चीज़ है, समय बचाएगी, मेहनत बचाएगी। वो समय बचा रही है, मेहनत बचा रही है, ये सब कुछ खा रही है। कोई कहे कि मुझे अपने जीवन का और संसार का कोई होश नहीं है, बिल्कुल कुछ पता नहीं है, लेकिन मुझे शरीर की क्षुद्रताओं से बचकर जीना है, तो ये संभव नहीं है। शरीर का अर्थ ही है क्षुद्रता, उससे बचने का एक ही तरीका है, अपनी स्थिति और अपनी वास्तविक चुनौतियों का पता हो। इसी तरह दुनिया की स्थिति और दुनिया के सामने जो वास्तविक चुनौतियां हैं उनका पता हो, फिर आप बड़ी लड़ाई लड़ोगे। बड़ी लड़ाई में छोटी लड़ाइयों की उपेक्षा कर दी जाती है, वरना उपेक्षा संभव ही नहीं हो पाएगी। उपेक्षा और ध्यान बहुत जुड़ी हुई बातें हैं, ये समझिएगा अच्छे से। जो स्मरणीय है, जो ध्येय होने योग्य है, उसका करा ध्यान, और बाकी सबकी करी तो उपेक्षा आपको उपलब्ध नहीं होगी जब तक आपको ध्येय उपलब्ध नहीं हुआ है। और ध्येय मांगता है मेहनत, साधना। किसी एक वस्तु के पीछे जब तक मेहनत नहीं करोगे, बाकी सब की उपेक्षा कैसे करोगे? एक जगह दिल लग जाता है तो दस जगह नजरें फेंकना बंद कर देते हो ना, वैसे ही
ये दिल कहाँ लगाएँ कुछ जैसे कोई ऐसा काम, ये ऊँचा काम कौन सा है?
दिल तुम वहीं लगाओगे जैसी तुमने अपनी हालत बना रखी होगी। आमतौर पे हमारी हालत तय करती है कि हमारा दिल कहाँ लगेगा। हमारी हालत का बोध नहीं तय करता, हमारी हालत तय करती है कि दिल कहाँ लगेगा। दोनों बातों का अंतर अच्छे से समझिए। हम नशे में हैं, एक आदमी बहुत नशे में है और उसका नशा बोल रहा है, नशा ही बोल रहा है। वो आदमी क्या बनकर बोल रहा है? नशा, नशा ही बोल रहा है। तो वो बहुत संभावना है कि क्या मांगेगा? और शराब। तो नशे ने तय कर दिया कि मुझे चाहिए और नशा। अब उसी आदमी पर दोबारा आते हैं। वो आदमी नशे में है, लेकिन उसे बोध हुआ कि मैं नशे में हूँ, तो अब वही आदमी क्या मांगेगा? वही आदमी जो पहले नशा बनकर बोल रहा था, उसे ये बोध हो जाए कि मैं नशे में हूँ। पहले नशा बोल रहा था, अब नशे का बोध बोल रहा है, तो वही व्यक्ति अब क्या मांगेगा? कुछ दवा मांगेगा, कुछ सहायता मांगेगा। अंतर समझ रहे हैं ना? हम आमतौर पर अपनी स्थिति के ज्ञाता नहीं होते, हम आमतौर पर अपनी स्थिति के कर्ता और भोक्ता होते हैं। हमारी जो हालत है वो हालत हमारे मुंह से बोल रही होती है। हम में और हालत में कोई दूरी, कोई अंतराल, कोई फर्क नहीं होता, कोई विवेकपूर्ण भेद हम नहीं रख पाते। जो हमारी हालत है हम वैसी ही बात शुरू कर देते हैं। तो हमारी हालत है, हमारी माने तन मन की, और क्या, आत्मा की तो हालत कुछ होती नहीं। तो हमारी हालत है कि हमें नींद आ रही है। किसको नींद आ रही है? शरीर को। तो हमारे शब्द भी क्या निकलेंगे? मुझे सोने दो, मुझे सोने दो।
यदा कदा ही होता है कि नींद आ रही हो और हम कहें नींद तो आ रही है लेकिन लेकिन वो लेकिन बड़ा दुर्लभ है हमारे जीवन में। और लेकिन अगर वो नहीं है तो फिर सच्चाई और परमात्मा ऐसे शब्दों को आप भूल जाएँ, वो बहुत दूर की बातें हैं। पास का जो शब्द है वो यही है, लेकिन, हालांकि, यद्यपि, हालांकि मैं बहुत थका हुआ हूं, फिर भी, यद्यपि चोट लगी है तथापि प्रेम करूंगा। इसका बड़ा अभाव है। ये याद रखेंगे, आमतौर पर हम अपनी हालत के ज्ञाता नहीं होते, हम अपनी हालत के भोक्ता होते हैं। मैंने कहा था कर्ता और भोक्ता, क्योंकि उस हालत को लाने में भी हमारी ही करतूत है और फिर उस हालत को भुगत भी हम ही रहे हैं। और ये सब जो हो रहा है उसका हमें कुछ होश नहीं है, ज्ञान कुछ नहीं है, जान नहीं रहे हैं क्या हो रहा है, बस हो रहा है। तो आप पूछ रहे हैं कि कहां से मिलेगा ऊंचा लक्ष्य? अपनी हालत को जान लो, ऊंचा लक्ष्य मिल जाएगा, और ऊंचा लक्ष्य कुछ होता ही नहीं। अपनी निचली हालत का जैसे ही तुमको ज्ञान हुआ वैसे ही तुम जान जाओगे कि अब क्या करना चाहिए। और अपनी खराब हालत को जाने बिना जो बेहतरी और तरक्की की बात करे वो अंधेरे में तीर चला रहा है, उसे कुछ पता ही नहीं है कि जाना कहाँ है, बस वो निशाना साध रहा है। बात समझ रहे हो?
जिसको मद पकड़े है, जिसको नशे की आदत हो गई, किसी भी तरह के नशे की, उसके लिए ऊंचे से ऊंचा लक्ष्य क्या? नशे से मुक्ति। जिसको काम वासना पकड़े है, उसके लिए ऊंचे से ऊंचा लक्ष्य क्या? क्योंकि इस व्यक्ति को नीचे से नीचे, गहरे से गहरे पतन में, नरक में कौन गिराएगा? कौन गिराएगा? भाई ये कामी है, इसको रुपए पैसे का भी लोभ छूट गया है। रुपए पैसे की भी अभी बहुत कदर नहीं करता। ये कहता है बोलो कितने लाख चाहिए, मैं दे रहा हूं, मेरी वासना संतृप्त होनी चाहिए। तो तुम इसे रुपए का लालच दिखा के नहीं फंसा सकते। इसे क्रोध भी नहीं आता, इसका बड़ा अपमान होता है। जो लोग काम के मार्ग पर चलते हैं, जो लोग वासनाग्रस्त हो जाते हैं, उनको अक्सर कदम कदम पर अपमान झेलना पड़ता है। पर इसे क्रोध भी नहीं आता। तो क्या माया क्रोध का इस्तेमाल करके इसको फंसा सकती है? क्रोध तो अब इसको आता ही नहीं, क्रोध इसको आता नहीं, लालच इसको आता नहीं। और वासना के मार्ग पर डर भी तिरोहित हो जाता है। कई बार आदमी ऐसे ऐसे जोखिम भरे काम कर लेता है कि पूछो मत, दीवारें फान जाता है, अपराध कर देगा, कुकृत्य कर देगा, नदियां तैर जाएगा, क्योंकि वासना सर चढ़कर बोल रही है। तो डर भी अब इसको लगता नहीं। तो माया क्या डर का इस्तेमाल करके इसको फंसा सकती है? ये जो गिरेगा पतन में, किस रास्ते से गिरेगा? ये वासना के रास्ते से गिरेगा। तो अब इसके लिए फिर ऊंचे से ऊंचा काम क्या हुआ? जब नीचे से नीचा इसको वासना ले जा रही है, तो ऊंचे से ऊंचा काम भी इसके लिए क्या हुआ? कोई वैश्विक आंदोलन करना है इसे, वो हुआ इसका ऊंचा से ऊंचा काम? बोलो, इसके ऊंचे से ऊंचा काम वही हुआ ना भाई जो इसे नीचे गिरा रहा है। ये ऊंचा और नीचा दोनों किसके संदर्भ में, किसके परिप्रेक्ष्य में है? तुम्हारे। तुम कह रहे हो ना कि आचार्य जी बताइए मेरे लिए ऊंचे से ऊंचा काम क्या है? मैं देख, मैं कह रहा हूं अपने जीवन को देखो कि तुम्हें नीचे से नीचे किसने गिरा रखा है। जिसने तुम्हें नीचे से नीचे गिरा रखा है उसी पर फतह करना तुम्हारे लिए ऊंचे से ऊंचा काम है। जाहिर सी बात नहीं है क्या ये? तो कौन है जिसने तुम्हें नीचे से नीचे गिरा रखा है? मैं नहीं जानता, तुम्हें ही बताना पड़ेगा बेटा।
तो ऊंचे से ऊंचा वो काम कोई काम नहीं होता, मतलब कोई एक्टिविटी नहीं होती, ऊंची चीज़ नहीं होती वो। पर कहीं एक जगह खोया होता हूँ तब आके मुझे कोई गाली भी दे दे, कोई यूँ भी कहे तेरी गाड़ी का शीशा तोड़ दिया ये वो तेरे बारे, तो मुझे कुछ फ़र्क मतलब आके गया, मतलब बस कोई फ़र्क ही नहीं पड़ा, कुछ काम नहीं होता वो, बस कुछ होता है।
तो इससे तुम्हें ऊंचाई का कुछ एहसास होता है।
जब सुन रहे होते हो तो कहते हो एक ऊंचाई मिलती है, काम का कुछ पता नहीं चलता पर किसी ऊंचाई का कुछ अनुभव हो जाता है।
शब्द सुनते काम में कोई एक्टिविटी, हाँ कि करना है, ये करने वाला कुछ।
हाँ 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 ठीक है, इसी पे आगे बढ़ते हैं।
हाँ जी।
तो सुनते हुए हम जिसको निचाई और ऊंचाई कह रहे हैं उसमें निचाई से तो खो जाते हो, किसी ने तुम्हारा कुछ नुकसान कर दिया तुम कहते हो जा माफ किया, ठीक, निचाई से खो जाते हो। हुँ? सुनते हुए निचाइयां जाती हैं, तो फिर निचाइयों को लाता कौन है जीवन में? अब बताओ। जब सुन रहे हो तो जीवन में जो कुछ भी निम्नतर था, नीचा था, वो मिट रहा है। तो इसी से पता चल गया ना कि जीवन में निचाई ला कौन रहा है। जब सुन रहे हो तो निचाई हट रही है, तो निचाई आ कब रही है? जब नहीं सुन रहे हो। तो देखो तुम्हारे जीवन में कौन से कारक हैं, कौन सी वजहें हैं जिनके कारण तुम सच से और सच के शब्द से दूर रहते हो, वही तुम्हें निचाई में धकेल रहे हैं। कौन से लोग हैं, कौन सी वजहें, कौन सी ताकतें हैं जो तुम्हें दूसरे मुद्दों में उलझाती हैं, ऐसे मुद्दे जिनका इस बातचीत से, इस समझ से, इस होश से कोई ताल्लुक नहीं है, वही तुम्हें नीचे धकेल रहे हैं। अगर वो तुम्हें नीचे धकेल रहे हैं तो उन्हीं से फिर संघर्ष करना, उन्हीं से अपने आप को छुड़ाना, वही तुम्हारी जिंदगी का फिर ऊंचा काम हुआ।
तो जैसे आप, मैं वकील हूँ, एडवोकेट हूँ, तो मैं हाँ और मेहनत करूँगा, गरीबों के केस फ्री में लड़ूंगा, लीगल एड दूंगा, तो मन तो नहीं नहीं सो, पर पता है वो बता रहा हूँ, वो मेरे को ना वो एक सिक्योरिटी वाला डर है, मुझे जान तो कौन धकेलता है, तो वो सिक्योरिटी वाला है कि छत चली जाएगी, ये जो सुख सुविधाएं चली जाएंगी।
क्या गरीब तुमको नीचे धकेल रहे हैं? सिपाही हो अगर तुम, हम्म, और गोली तुम्हें आकर के लगी है सामने से बाजू पर, बंदूक तुम्हारे पास भी है, क्या मुड़ करके बंदूक पीछे की ओर चलाओगे? तुम्हें किस दिशा में गोली चलानी है वो इसी दिशा, इसी बात से निर्धारित हो जाता है ना कि तुम्हारे ऊपर गोली किस दिशा से आ रही है। सिपाही क्या यूं ही अनाप शनाप किसी भी दिशा में फायर करने लगता है? वो पहले क्या तय करता है? दुश्मन कहां है, और दुश्मन कहां है ये कैसे पता चलेगा? देखो कि नुकसान किस दिशा से आ रहा है। तुम भी अपने जीवन में उतर के देखो कि नुकसान करने वाला कौन है, नीचे गिराने वाला कौन है, उसी से तुम्हारा काम निर्धारित होगा। जो नीचे गिरा रहा हो उससे मुक्ति ही जीवन का एकमात्र काम है। और जब ऐसी स्थिति आ जाए तुम्हारी कि नीचे तुम गिर ही नहीं सकते, तब तुम सब कामों से मुक्त हो गए। अब तुम्हें कोई काम करने की जरूरत नहीं, अब कोई चीज तुम्हारे लिए कर्तव्य बची ही नहीं, अब तुम स्वच्छंद घूमो। वो अवधूत की दशा हो जाती है। फिर अवधूत को करने के लिए कोई काम नहीं।
क्योंकि अब उसकी मुक्ति पूर्ण है, अखंड है। कोई ताकत दुनिया की अब उसे नीचे नहीं गिरा सकती, बंधन में नहीं डाल सकती। तो अब उसके पास करने के लिए कोई काम भी बचा नहीं। तो उसको क्या है, उसको कहते हैं कि अब ये धरती के मर्मस्थल पर बच्चे की तरह डोलता है, अकारण निरुद्देश्य, इसको कुछ करने को नहीं है। अब ये क्या करता है, सिर्फ डोलता है, रमण करता है। लेकिन हमारी अभी वो हालत नहीं है, हमारे पास बहुत जंजीरें हैं, हैं कि नहीं है? हमारे ऊपर बहुत सारी ताकतें और वजहें काम कर रही हैं जो हमें नीचे गिराती हैं। तो तुम्हें उन्हीं को पहचानना पड़ेगा सबसे पहले, क्या-क्या है जो मुझे नीचे गिरा रहा है, और उसी से संघर्ष करना, यही काम है, वर्क।
ऐसी चीज़ भी होती है फिर मतलब तो आपको मैंने कहते हुए सुना कि फुली एनलाइटेंड कोई नहीं होता, मतलब कभी भी ऊंचाई से नीचे गिर सकता है। अब आप कह रहे हो फिर वो गिर भी नहीं सकता, ऐसी
छोड़ दो उसको, अपनी बात करो। तुम जो कह रहे हो अगर वो बात सही भी है तो उससे यही सिद्ध होगा ना कि काम लगातार करना है, क्योंकि तुम कभी भी ऊपर से नीचे गिर सकते हो, तो लगातार करो, ठीक है, कोई अवधूत नहीं होता, कोई पूर्णतया मुक्त नहीं होता, ठीक है। ये संभावना सबके साथ बनी रहती है कि माया किसी पर भी कभी भी डोरे डाल सकती है, मान लिया। तो उससे क्या कहना चाहते हो? यही ना कि लगातार काम सबको ही करना पड़ेगा। अगर दुश्मन कभी भी पूरी तरह मरता नहीं तो सजगता फिर लगातार सबको चाहिए, ठीक है, माना। हम्म, अपना काम तो करो, बताओ दुश्मन कौन है तुम्हारा। अगर दुश्मन की पहचान नहीं कर रहे हो तो मैं तुम्हें क्या बताऊं किधर को गोली चलाओ। तुम ही मुझे बता रहे हो कि आचार्य जी आपने कहा था कि दुश्मन कभी पूरी तरह परास्त नहीं होता, बड़ा खुफिया खतरनाक दुश्मन है, और मैं तुमसे पूछ रहा हूं बेटा तुम्हारा दुश्मन कौन है, तो तुम अवाक बैठे हो।
सब मेरे अंदर से ही आते हैं, मुझे लगता है मैं ही हूँ, मेरे अंदर से ही आता है।
नहीं मैं ही हूं तो ये तो फिर कोई बात नहीं है, कनपट्टी पर रख के थोड़ी दागोगे।
तो उनको, उन सबको, पूरे समाज को भी तो नहीं मार सकता है।
पूरे समाज में तो मैं भी आता हूं,
नहीं आपको नहीं, आ, नहीं ये जो है ना, ये
तो पूरा समाज तो नहीं है तुम्हारा दुश्मन, किसको बचा रहे हो?
नहीं उस समाज की नहीं जहाँ मैं इस यहाँ इस जगह को छोड़ के जहाँ रह रहा हूँ,
हाँ तो जहां रह रहे हो वहीं पे होंगे फिर कुछ, उन्हीं का नाम नहीं लेना चाहते, तो इसीलिए कह रहे हो पूरा समाज ही फिर क्या दुश्मन बना लें।
उस, उस समाज की बात कर।
हम उसी, मैं भी उसी की बात कर रहा हूं, उन लोगों का नाम नहीं लेना चाहते, उनके साथ यारी है, तो तत्काल कह दिया कि आचार्य जी क्या पूरे समाज से दुश्मनी कर लें? क्यों भाई, क्यों नहीं कर सकते? किस बात का डर है? पगार का, इज्जत का, नाम का, सुरक्षा का, किसका खौफ है?
गौर करिएगा कैसे झट से तर्क निकलता है भीतर से कि मुझे तो गिराने वाला पूरा समाज ही है। पहले कहा कि आचार्य जी मैं ही अपना दुश्मन हूं, मैंने कहा भक्त तुम्हारे दुश्मन बाहर हैं, तो बोले तो क्या सारे समाज से दुश्मनी कर लें? इससे पता क्या चलता है कि इनका जो पूरा समाज है वो पूरा का पूरा ही गड़बड़ है। तभी तो कहा कि क्या पूरे समाज से दुश्मनी कर ले। अगर पूरा समाज ही तुम्हारा तुम्हें संक्रमित कर रहा हो बीमारियों से, तो बाहर नहीं आओगे क्या? हम्म? 800 करोड़ लोग हैं दुनिया में, उनसे कितने समाज बन सकते हैं? तुम्हें कितने लोगों की जरूरत है अपना समाज बनाने के लिए? बोलो, अभी तुम्हारे समाज में कितने लोग हैं? 40, 50, 100, 600, इतने ही तो हैं, और भी कम होंगे। तो 100 लोग हैं इनके समाज में, और दुनिया की आबादी 800 करोड़। तो कहो तुम्हें मैं कितने समाजों का विकल्प दूं? जानते हो कितने? 8 करोड़ अलग-अलग समाजों का विकल्प है, और तुम एक पकड़ के बैठे हो 100 लोगों का, और उससे बाहर निकलते रूह कांप रही है। आचार्य जी इसको कैसे छोड़ दूं? उनके ऊपर दोष देने से अच्छा अपने ऊपर ले लेता हूं कि अपना दुश्मन तो मैं खुद ही हूं। अपने ऊपर दोष इसलिए ले रहे हो ताकि जो वास्तविक दोषी हैं उनको बचा सको। कह दो कि नहीं ये बेचारे तो निरपराध हैं, ये तो मेरे मासूम दोस्त यार हैं। ले दे के सारी बात मेहनत पर आती है। तुमने इन संबंधों में निवेश करा है, नए संबंध बनते हैं, उनमें शून्य से शुरुआत है, फिर निवेश करना पड़ता है। वैसे ही जैसे कि एक आदमी घर बना ले और तुम उसे बताओ कि ये घर गड़बड़ है, तो उसे बड़ा आलस आएगा। वो कहेगा इतनी मुश्किल से तो ये बनवाया, अब इसे गिरा के दूसरा बनाए। तो भूतिया घर हो तो, कमज़ोर बुनियाद का घर हो तो, कि सो रहे हो एक दिन तुम्हारे ऊपर गिर पड़ा, रहे आओगे उसमें?